यह तो हम एकाज़वे बे और यह है टाइमस्कॉयर इसको कहते हैं यह देखिए टामस्कॉयर लिखावा भी है यहां पे जूम करके बता जेते हैं आपको ना ओर मैंस दशोल गदा नहीं है यह यहं यहां पर नंसें पर यहां पर पुरे बड़े ब्रैंड के घड़ियां उड़ियां है लोग यहां पर पूरा मौज मस्ती कर रहे हैं और इसके सामने टाइम स्कॉयर के सामने आपको हम क्या बता रहे हैं यहां पर देखो गई इम्पेरियल एडिट के उपर क्या लग रहा है और और चाहिए हो अला दिन में तो यहां पर हलाल खाना भी एवलेबल है होंग कॉंग में तो यह है कैस कोई बे के पास में आप जो है टाइम स्कॉयर के एक दम अपोजिट आए तो आपको जो है हलाल खाना मिलता है तो मैं हू जाओंगा देखूंगा के भाई कैसा खाना क्या है तो हम अभी जा रहे हैं रोड क्रॉस करके अला दिन मेंस में जाएंगे और देखिए के वहां के जाएखें कैसे सिगनल वाई यह दो हो डवल डेकर जा रही है और यह खुपसुरत हमकॉंग के टैक्सी लाल वाली टैक्सी यहां पर लोग जो है डिसिप्लिन से रहते हैं और जो है मतलब घाई मस्ती नहीं करते हैं जैसा कि सिगनल को तोड़के जाता नहीं है उपड़ जाने का रस्ता कह नीकौ्स आजिए बूल शूर्भूल एका चोटा सा रास्ता है कि यहां से आप चुपए अंदर जा सकते हैं हमादीन में अच्छल्आ के यहां तरहे हैं यहां पर अंदर है किचिन अला दिन मेस में खाना यहां पर अभी देखेंगे कैसा क्या है और हमारे कैमरामेन बोर रहे थे कि काफी अच्छा खाना है तो अभी यहां से हम खाना चूस करके खाएंगे बहुत गुग लग दिया कि काफी लोग है रेस्टोरंट भरावा है आप कैसु वे में हैं त वर्दस हलाल खाना का सकते हैं तो हम अभी देखेंगे कि क्या क्या है इसके अंदर इसके बाद में आपको बदाएंगे तो भाई मेनू कुछ इस तरीके से है अला दिन मेस का और यहां पे जो है आपको पूरा प्राइजिंग लिखी वी है यह एपिटाइजर है तंदुरी इस पिशल लाइट्स विचे टिपल है तो पूरे प्राइजिंग जो है यहां पर होंग कॉंग की मिल जाएगी तो आपको जो खाना है वो खाईए पेड़ बर के खाईए अच्छा खाना है तो फिर आद में बाद में फिर आईए खाईए और यह एक छोटा सा आपको जो है मैं बता देता हूं जहां पर देवो काफी लोग खा रहा हूं चोटा सा रेस्टोंट है लेकिन ठीक है और बुला लो भाई शेलो यह देखा वर्मा आगया भाई जावड़ दस्त और यह है रोटी है चलिए भाई शुरू करो कैमरा में चलिए हम यह खाते हैं भाई खागे यह हैं चकन बिर्यानि तो अब हम यह भी खा कर देखेंगे क्या है तो वह अलाज दिन में खाना ना हो घाया है रोटी भी खा ली डाल प्रवाद में चिकन बिर्यानी भी खाये अलहम्दुल्लाव जबर्दस मज़ा आगया चकास अब हम जा रहें बाहर तो अगर आप इधर आएँ आए आसपास में कैसो बे में टाइम स्कॉर के पास में यहां से दिगर आए तो यह ताइम स्कॉर है तो आप इसके सामने आए त डूइख हो बाए घंग कोंग का पुराना आप यह पट्री पहर जो दूर तक और सामने यहां पर सिंग्णल पर है यह दो एलेक्टिक से चर रहा है है होंग कॉंग ट्रैम वेस यह बहुत पुराना है अभी भी जो है यह चालू है और मैं हूँ कैसुए बे में होंग कॉंग में यहां की रोनक देखिए आप अभी हम खाना होना खा लिए यह टाइम स्कॉर है सामने और इचर डोबाएं यह द यह गया पिछे यह देखिए शॉप से दर दुखाने पुरे और यहां पर हम अभी खाना खा के निकले अलादीन में से और रहे खा गया चलो गई किदर चलना पर आगे तो अब हम जैसा यह सिगनल खुलेगा हम जाईए तेसला देखो वाइट टेसला जैसला यह खुल गया है आजवाई ताइम क्या हो रहा भाई सब क्यामरा में टाइम क्या हो रहा आए अच्छा यह अरे हाँ यह तो डिजिटल क्लॉक में यह तो टाइम जेगे आड़ बजने ठीक अब यह थंडी चालो हो गई और बस आईए इधर भी एक चोटा सा सिगनल है यहाँ पर देखें लोग बहुत फालो डिस्सिप्लीन से रहते हैं जब सिगनल ओपन होता है तो ही जाते हैं आज है 27 डिसंबर दो हजार देवीज और मैं हूँ कैसुए बे में और आप देख रहे हैं के चैना एक्स्पोलोरर हमारे कैमरा मैन हमारे साथ चल रहे हैं और यह बिल्डिंग जो है तैम स्क्राइब बढ़ी है और नीचे शॉपिंग का पुरा डेन है नीचे जो है पूरा शॉपिंग है हर चीज है आपके लिए प्रा सेलर में बनावाए इस्टेशन भी है और किरिस्मस का टाइम भी है तो काफी लोग अपने हॉलिडेज में हैं बच्चों के साथ जो शॉपिंग कर रहे हैं घूम रहे हैं और कुछ गेम्स कर रहे हैं देखो यहां पे सामने बच्चे खेल रहे हैं यह देखो वाल उदर से दर आ रहा है यह भी एक गेम है यह देखो पुरा इस्प्रस का यहां पे थीम लगी हुए है टाइम स्कॉर में बड़ी अ कुप सुरत बिल्डिंग है यहां है भाई इस्टेशन इधर है इछे है तो यह है कैसुए बेस्टेशन वी टू एक्जिट तो यहां से नीचे जाएंगे इसके बाद हम हमारे डेस्टिनेशन दे हम जाएंगे अलविदा टाइम स्कॉर हम जा रहे हैं